नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है भारत के सबसे बड़े और विश्वसनीय न्यूज़ चैनल STF News के ऊपर। दोस्तों, Jharkhand Vidhansabha Chunav 2019 के लिए वोटिंग है वो चल रही है और इसके साथ साथ हमारे टीम ने सभी इक्यासी सीटों के ऊपर वो सर्वे किया है, जिनके अंदर बहुत ही चौंकाने वाले वो आंकड़े सामने आए। जी दोस्तों, इस वीडियो के अंदर पार्टी वाइज बात करेंगे कि कौन सी पार्टी कितनी सीटें जीत रही है और वहीं पर Jharkhand के अंदर वो विधानसभा चुनाव का परिणाम तेईस दिसंबर को आना है और इसके लिए सभी लोग है वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं, चुनाव के अंदर मतदान कर रहे हैं और इस बार एक परिवर्तन की लहर है वो Jharkhand के अंदर दिखाई दे रही है। जी दोस्तों, Jharkhand के अंदर है वो भारतीय जनता पार्टी इस बार पीछे रहती हुई दिखाई दे रही है, जिनके अंदर भारतीय जनता पार्टी मोदी के ऊपर वो चुनाव लड़ रही है, जबकि मुख्यमंत्री रघुवर दास का क्रेज है वो Jharkhand के अंदर नहीं है। वहीं पर महागठबंधन है वो जीत दर्ज करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी मात्र आठ सीटों के ऊपर है वो इस बार रुकती हुई दिखाई दे रही है। जी दोस्तों, आठ सीटों के ऊपर ही पहिया है वो भारतीय जनता पार्टी का थमता हुआ दिखाई दे रहा है और इसका मुख्य कारण इनकी जन विरोधी नीतियों का ही है। और वहीं पर बात अगर करते हैं कांग्रेस पार्टी की, तो कांग्रेस पार्टी इस बार एक बहुत बड़ा मैंडेट लेकर है वो विधानसभा के अंदर पहुंचने वाली है। जी दोस्तों, इकतीस सीटों के ऊपर चुनाव लड़ रही कांग्रेस पार्टी महागठबंधन की तरफ से छब्बीस सीटों के ऊपर वो विजय हासिल कर रही है और धरातल के ऊपर इस बार मजबूत दिखाई दे रही है। वहीं पर सबसे बड़ी वो तस्वीर निकल कर आ रही है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा छत्तीस सीटों के ऊपर चुनाव जीत रहा है। जी दोस्तों, हेमंत के नेतृत्व के अंदर वो झारखंड मुक्ति मोर्चा इस बार सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर रहा है। वहीं पर हेमंत वो इस बार Jharkhand के मुख्यमंत्री बनने की दौड़ में सबसे आगे हैं। और अगर बात करते हैं महागठबंधन की तीसरी पार्टी आरजेडी की, तो आरजेडी सात सीटों पर चुनाव लड़ रही है और तीन सीटों के ऊपर चुनाव जीतती हुई दिखाई दे रही है। वहीं पर एआईएमआईएम भी इस बार Jharkhand के अंदर वो अपने पांव जमा रही है और बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की पार्टी है वो पांच सीटों के ऊपर जीत दर्ज करती हुई दिखाई दे रही है। और यह भारत की राजनीति के अंदर और मुस्लिम समुदाय की राजनीति के अंदर एक बहुत ही बड़ा है वो बदलाव होने जा रहा है, जिनमें ओवैसी की पार्टी है वो पांच सीटें जीत रही है। वहीं पर अन्य की बात करते हैं तो अन्य वो तीन सीटों के ऊपर इस बार सिमटता हुआ दिखाई दे रहा है, जिनके अंदर आजसू और झारखंड विकास मोर्चा भी है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि Jharkhand के अंदर इस बार किसकी सरकार बनने जा रही है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें।